घर में आ जाएँ अचानक से मेहमान या करना हो किट्टी पार्टी और बर्थडे पार्टी का इंतज़ाम तो ये स्नैक आएगा आपके बहुत ही काम। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम घर में ही बनाएँगे बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही टेस्टी, McCain से भी कहीं ज़्यादा बढ़िया कुरकुरा करारा और मज़ेदार सा स्नैक बनाने वाले हैं, जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आने वाला है और बनाने में बहुत आसान है। सिंपल सा तरीका है। आपने सबसे पहले तीन चार आलू उबाल लेने हैं और उबाल कर इन आलूओं को आपने छील लेना है। छीलने के बाद आपने एक पोटैटो मैशर से इनको बहुत अच्छे से मैश कर लेना है। याद रहे गरम-गरम आलू ही हमें मैश करने हैं। ये बहुत अच्छे से मैश हो जाते हैं, बिल्कुल भी लम्स नहीं रहते। कुछ इस तरह आपके आलू एकदम बारीक मैश हो जाएं, तब आपने इसके अंदर कुछ सामान ऐड करना है। जैसे कि हम सबसे पहले यहाँ डालेंगे दो चम्मच कॉर्न फ्लोर, ठीक है। और इसके बाद हमें चाहिए इसके अंदर चार चम्मच चावल का आटा। अगर चावल का आटा ना हो तो आप मैदा डाल सकते हैं। और नमक स्वाद के अनुसार साथ में डाल देंगे हम इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और एक चौथाई चम्मच इसमें चाट मसाला या काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। अब इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे ढेर सारा हरा धनिया, जो इसको बहुत बढ़िया फ्लेवर देगा और कलर भी देगा। साथ में दो चम्मच खाना बनाने वाला तेल ऐड कर देंगे। और अब इन सारी चीज़ों को हमने हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे कि आप आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल इस तरह सारी चीज़ें आपकी बहुत बढ़िया से मिक्स हो जानी चाहिए। तो इस तरह आपका ये आप देख सकते हैं एक आटे की फॉर्म में आ जाएगा। अब इसके बाद हमारे घर में जो हम सामान मंगाते हैं तो थैली काफ़ी साफ़ सुथरी होती है, कपड़े मंगाते हैं तो एक साफ़ सुथरी सी थैली लेना और अच्छे से साफ़ करके इसके अंदर आपने ये आटा रख देना है जो हमने पोटैटो से तैयार किया है। और बेलन से इसको हमने बेलना है। इतनी थिकनेस रखनी है, लगभग आधा सेंटीमीटर की, बहुत पतला नहीं करना, बहुत मोटा नहीं करना। और ये देखिए बेल कर हमने इसको तैयार कर लिया है। अब ऊपर वाली शीट हम हटा देंगे इसकी। देखें कितनी आसानी से हमने इसको बेल लिया है। अब ये शीट हटाने के बाद आप इसको मन चाहे आकार में काट सकते हैं। तो फिलहाल आज मैं हाफ मून शेप बना रही हूँ। ये शेप बच्चों को बहुत पसंद आती है और देखने में भी बड़ी सुंदर सी लगती है। तो इसके लिए करना क्या है, एक राउंड शेप का कुकी कटर लें और उससे इस तरह हाफ मून शेप कट कर लें। अगर कुकी कटर नहीं है तो पानी की बॉटल होती है ना, फ्रीज में रखी होती है, आप उससे भी कर सकते हैं, या छोटी सी कटोरी हो उससे कर ले, जो भी आपके घर में अवेलेबल हो आप उससे ये हाफ मून शेप कट करते जाएं।
और ये देखिए कितने सुंदर आपके आधे चंद्रमा आकार के ये बनते जा रहे हैं। सारे के सारे आपने काट के एक साथ रख लेना है। ऐसा करने का एक फ़ायदा ये है कि आप तलेंगे तो आपको फिर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होगा, एक बार आप काट के रख लें। और या फिर आप इसे काट के किसी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके फ्रीज़र में भी स्टोर कर सकते हैं। तो जब भी अचानक से मेहमान आ जाएं तब आप फटाफट से निकाल के तल सकते हैं। एक हफ्ता तक आप इसे फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। अब देखिए हमने काट के तैयार कर लिए हैं। अब कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और मीडियम फ्लेम में हमने इसे फ्राई कर देना है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमने इसको कट के तैयार कर लिया है। और अब बारी-बारी से सारे के सारे कढ़ाई में आपने डाल देने हैं। तो जब तक ये फ्राई हो रहे हैं तब तक आप एक काम कर लें, अगर आप चैनल पर नए हैं और हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसी मज़ेदार recipes के लिए। और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और ये देखिए इसी तरह से आपने स्नैक को सेंक लेना है, तल लेना है और बीच-बीच में चलाते फिराते जाना है ताकि ये सभी तरफ से अच्छे से सिक जाए और बहुत ही करारा सा आपका ये नाश्ता बनके तैयार होने वाला है। देखिए देखने में तो बहुत सुंदर लग रहा है, यकीन जाने खाने में भी बहुत मज़ेदार है। और जब ये एक बार तल जाए तब आपने इसको कढ़ाई से निकाल लेना है, इसका एक्स्ट्रा ऑयल भी आपने निकाल देना है इसको। ये देखिए आपके स्नैक बनके तैयार हो गए। अब आप किटी पार्टी का, Birthday party का मज़ा लें, आप आवाज़ सुनें, है ना कितना करारा सा। तो बहुत ही मज़ेदार सा आपका नाश्ता बनके हो गया है तैयार। अब जब भी घर में किटी पार्टी हो या Birthday party हो या बच्चों की फरमाइश हो तो ये snacks ज़रूर ट्राई करें। कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Bye bye.